घर में कोई अचानक से मेहमान आए और बिल्कुल Restaurant Style सब्जी बनाने का मन हो तो चलिए मेरे साथ बनाइए afgani paneer या इसे handi paneer, कोई भी नाम दीजिए, बहुत टेस्टी बनेगी। और सबसे ख़ास बात क्या है, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट का आपको फ्लेवर आने वाला है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे channel bindaas cooking with Ritu में। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। देखिए कितनी अच्छी नरम मुलायम पनीर की सब्ज़ी बनी हुई है। ना इसमें हमें पनीर को भूनना है, ना फ्राई करना है और ना ही बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक फ्राइंग पैन लेंगे, उसमें मैंने दो साबुत लाल मिर्ची, एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा डाल दिया है और आधा चम्मच के लगभग काली मिर्च डाल दी है। अगर आपको काली मिर्च ज़्यादा पसंद है तो थोड़ी सी आप ज़्यादा डाल सकते हैं। दो छोटी इलायची डाल दी और एक लौंग। बस इससे ज़्यादा मसालों की ज़रूरत हमें इसमें नहीं है। एक से डेढ़ मिनट तक मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पर इनको अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब ठंडा करने के बाद हम इसे मिक्सी के जार के अंदर डाल देंगे और इसे बिल्कुल दरदरा होने तक अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए, बस एक चम्मच ही मसाले, जितना पनीर है उतना मैंने फ्रेश मसाला बनाया है ताकि खाने में टेस्ट भी आए और बहुत अच्छा भी लगे। जितनी मैंने सब्जी आज बनाकर तैयार की है वो चार से पाँच जनों के लिए काफ़ी है और एक मिनट में इसे हमने पीसा है और एक मिनट में दरदरा जो है वो अच्छे से पीस कर साइड रख लेंगे। अब उसी मिक्सी के जार के अंदर मैंने सात आठ काजू जिन्हें मैंने दस मिनट भिगोया था वो डाल दिए, एक से डेढ़ चम्मच घर की फ्रेश दूध की मलाई डाल दी और दो से तीन चम्मच के लगभग हम इसके अंदर फ्रेश दही डाल देंगे। दही हल्का सा खट्टा हो तो भी चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। इससे तरह से दही, मलाई और काजू को एक साथ पीसने का फ़ायदा क्या होगा कि दही हमारा सब्जी में डालने के बाद फटेगा नहीं। अब हम कढ़ाई के अंदर दो टेबल स्पून के लगभग ऑयल लेंगे या आप देसी घी भी ले सकते हैं और एक टेबल स्पून मैंने इसके अंदर मक्खन लिया है। साथ में जो मसाला हमने पीस के रखा है ना, वो सारा का सारा हम डाल देंगे। कुल मात्रा ये एक चम्मच मसाला बनाए। अच्छे से 10 से 15 सेकंड तक फ्राई करने के बाद मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट बना लिया था, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। इस सब्जी के अंदर हमें प्याज का पेस्ट बनाकर ही डालना है क्योंकि afgani paneer है और बिल्कुल रुई की तरह नरम मुलायम। एक बार आप इस पनीर की रेसिपी को ट्राई करेंगे ना तो आप अपने घर में हमेशा यही बनाने की कोशिश करेंगे। दो खास बातें, एक तो बिल्कुल Restaurant Style टेस्ट आएगा, साथ में बहुत जल्दी बन भी जाएगी। एक चम्मच मैंने इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप उसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन पनीर की ज़्यादातर सब्जियां जो हैं वो रेस्टोरेंट में तो लहसुन से ही बनाई जाती हैं। अब प्याज को हम तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम के ऊपर लगातार चलाते हुए भून लेंगे ताकि ना तो ये जले और अच्छे से ब्राउन हो जाए। उसके बाद जो हमने पेस्ट बना के रखा था ना, वो मैंने सारा इसके अंदर डाल दिया। अब मैं आपके सामने ही दिखाऊंगी क्योंकि हमने काजू के साथ ही दही को पीस दिया ना, तो इस वजह से हमारा दही के फटने का डर बिल्कुल भी नहीं है। एकदम नरम मुलायम ग्रेवी बनकर तैयार होगी। आप इसे पूरी पराठा, फुल्का, वैसे सबसे अच्छा ये सादा फुल्का या नान के साथ जाएगी और सर्व कर सकते हैं, सबको बहुत पसंद आएगी। अब मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, वैसे मैंने एक चम्मच नमक डाला है और थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है।
सारी चीज़ों को हम अच्छा से लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इस समय इसमें थोड़े से छींटे उड़ते हैं तो आप इसे ढककर मीडियम फ्लेम के ऊपर दो से तीन मिनट तक पकाइए, ज़्यादा देर नहीं पकाना। और इस बात का ध्यान रखना है कि बीच बीच में एक या दो बार आप चेक कर लें ताकि हमारा मसाला जो है वो नीचे लगे ना, क्योंकि इसके अंदर हमने अभी क्रीम यानी कि घर की मलाई और काजू डाला है तो कई बार नीचे चिपकने लगता है। बस आप उसे दो तीन बार चेक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा टोटल अभी तक मुझे सिर्फ पाँच मिनट का टाइम लगा है और ये देखिए कितना अच्छा हमारा पनीर के लिए ग्रेवी बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से आप एक बहुत ही अच्छी सब्जी अपने घर में बनाकर फटाफट सबको सर्व कर सकते हैं और ये सबको पसंद भी बहुत आने वाली है। आप पनीर के जैसे मर्जी छोटे बड़े स्क्वायर या ट्रायंगल जैसे पीस आपको पसंद हो ना वैसे पीस आप काटिए। मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है। सामान का तो सारा डिस्क्रिप्शन मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख ही दूँगी, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं और रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। मेरी गारंटी है आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, उसके बाद आपको अगर टेस्ट अच्छा लगे, बिल्कुल Restaurant Style लगे तो आप आकर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस रेसिपी को आप अपने घर में ट्राई ज़रूर करें और मेरे चैनल को लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें और प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अब हमारा पनीर लगभग तैयार है तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है और साथ में थोड़ी सी कसूरी मेथी। वैसे तो पनीर तैयार है, लेकिन एक तो उसकी क्वांटिटी बढ़ाने के लिए और थोड़ा सा इसे ज़्यादा कलरफुल करने के लिए मैं इसके अंदर हल्का सा ट्विस्ट कर रही हूँ। इससे आपको बहुत ही पसंद आएगा। जितनी देर पनीर को मैंने ढककर पकाने के लिए रखा था सिर्फ दो तीन मिनट ही, क्योंकि ये कच्चा पनीर है ना, इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना वरना पनीर चिड़ा सा हो जाता है। एक डेढ़ मिनट तक हम इसे ढककर पकाएंगे। इतनी देर एक चम्मच जो है मैंने फ्राइंग पैन के अंदर मक्खन लिया, उसमें एक टमाटर जिसके बीज निकाल दिए, वन फोर्थ शिमला मिर्च, वन फोर्थ प्याज, साथ में थोड़े से अदरक के लच्छे, दो हरी मिर्च और मेरे पास वन फोर्थ टुकड़ा जो है वो लाल शिमला मिर्च का पड़ा था। जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो ना उसमें से किसी भी एक या दो चीज़ को, जैसे अगर आपके पास लाल शिमला मिर्च ना हो तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। बस इस तरह से इसे एक से डेढ़ मिनट तक हल्के से फ्राई कीजिए। आप इसकी जगह ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। अगर ऑयल में फ्राई करें तो हल्का सा चुटकी भर नमक डाल दीजिए, लेकिन मैंने मक्खन में फ्राई किया इसलिए इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। मक्खन जो है वो अमूल का है और नमकीन होता है तो उसमें वैसे ही काफ़ी नमक होता है। अब वो जो सारी चीज़ें हमने फ्राई की है ना, उनको हम अपने पनीर के मसाले में मिला देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। अब इसे हम ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट तक बिल्कुल ढककर लो फ्लेम पर और पकाएंगे ताकि इसमें से घी रिलीज़ हो जाए। देखिए बिल्कुल टेस्टी Restaurant Style हमारी afgani paneer या handi paneer बनकर तैयार है। सबको ये खाने में बहुत पसंद आएगा। आप इसे एक बार सादा फुल्के के साथ, इवन आप राइस के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और अच्छी रेसिपी बनी है। उम्मीद है आप सबको भी पसंद आई होगी। और अगर आप सबको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए कितनी ज़्यादा नरम ग्रेवी बनी हुई है। रेस्टोरेंट में इसी तरह हांडी में इसको सर्व किया जाता है तो इसलिए इसका नाम बस handi paneer हो जाता है। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आगे भी मैं जो भी वीडियो डालूँ उन सब का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके लिए आपको बेल का आइकन प्रेस करना ज़रूरी है। मैं आगे भी कोशिश करूँगी रोज़ रोज़ और इसी तरह नई से नई रेसिपी लाकर आपके सामने पेश करूँ।
प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए और चैनल को ग्रो करने में भी मदद कीजिए। तो चलिए अब विदा लेती हूँ, फिर मिलूँगी कल नई रेसिपी में, तब तक।